सुप्रभात प्यारे बच्चों, सातवीं क्लास में हम आप सबका हार्दिक स्वागत करते हैं। आज का विषय है मधुरानी वचनानी, मीठे वचन। दसवां अध्याय है और इसका पहला भाग जिसमें हम अब देखेंगे श्लोक। पहला श्लोक है, नरस्य आभरणम रूपम, रूपस्य आभरणम गुणः, गुणस्य आभरणम ज्ञानम, ज्ञानस्य आभरणम क्षमा। इसके शब्दार्थ देखें, नरस्य मनुष्य का आभरण मैंने आभूषण, या भूषण कह लो या गहना कह लो। रूप मैंने होता है उसकी शकल या उसकी आकृति, उसका फिगर। रूप का आभूषण, आभरण आभरण, आभूषण गुण है। देखिए, मनुष्य का आभूषण रूप है, रूप का आभूषण आभरण गुण है। गुण से आभरणम ज्ञानम, गुण का आभरण ज्ञान है, अर्थात गुण का आभूषण ज्ञान है। ज्ञान से आभरणम क्षमा, और ज्ञान का आभरण जो है वो माफ करना है। ये अन्वय देखें, रूपम नरस्य आभरणम, रूप मैंने उसकी सकल सूरत मनुष्य का आभूषण होता है। मनुष्य की पहचान उसके रूप, उसकी सकल सूरत से ही होती है, वही उसका गुण है, उसका आभूषण है। और रूप की आभू जो सुंदरता है, रूप का जो गहना है वो क्या है? रूपस्य आभरणम गुण है, रूप का आभूषण गुण होता है। यानी अगर व्यक्ति गुणवान है तो अगर शकल से सुंदर है और गुणवान भी है तो उसकी इज्जत ज्यादा होगी। इसी तरह से यहाँ पर क्या किया, ज्ञानस्य आभूषणम आभरणम गुण, गुणस्य आभरणम ज्ञानम, गुण का आभूषण ज्ञान है। पहला है मनुष्य का आभूषण रूप है, रूप का आभूषण गुण है, गुण का आभूषण ज्ञान है। और ज्ञानस्य ज्ञानम ज्ञानस्य आभूषणम क्षमा भवति, और ज्ञान का आभूषण जो है वो क्षमा करना होता है। चार बात आई, रूप मनुष्य का आभूषण है, गुण रूप का आभूषण है, ज्ञान गुण का आभूषण है, और क्षमा करना ज्ञान का आभूषण है। इसका अब भावार्थ अर्थ देख लो। रूपम अर्थात सुंदरता मनुष्यस्य आभूषणम भवति। रूप अर्थात सौंदर्य, यानी उसकी सकल सूरत जो है वो मनुष्य का आभूषण होती है, उसका गहना होता है। उस समाज में, दुनिया में उसकी पहचान उसकी सकल सूरत से, उसके रूप से ही होती है। और उसके सकल सूरत की ज़्यादा शोभा होती है उसके गुणी होने में, अर्थात गुण सुंदरता का आभूषण है और ज्ञान गुण का आभूषण है। सहनशीलता ज्ञान का आभूषण है। इसकी हिंदी देखिए, मनुष्य का आभूषण रूप है, रूप का आभूषण गुण है, गुण का आभूषण ज्ञान है, और ज्ञान का आभूषण क्षमा करना है। इसका ये अर्थ रहा, रूप अर्थात सुंदरता मनुष्य का आभूषण होता है, गुण सुंदरता का आभूषण होता है, ज्ञान गुण का आभूषण होता है, और क्षमा करना सहन या सहनशीलता ज्ञान का आभूषण होता है। अब यहाँ पर प्रश्न है, एक पद में उत्तर दें।
नरस्य आभरणम किम अस्ति? रूपम। रूपस्य आभरणम किम अस्ति? गुणः। गुणस्य आभरणम किम अस्ति? ज्ञानम। ज्ञानस्य आभरणम किम अस्ति? क्षमा। पूर्ण वाक्य में उत्तर दे, मैंने एक शब्द में लिख रखे हैं, लेकिन आपने पूरे वाक्य में लिखने हैं। रूपम कस्य आभरणम भवति? रूपम नरस्य आभरणम भवति। गुणम कस्य आभरणम भवति? गुणम रूपस्य आभरणम भवति। ज्ञानम कस्य आभरणम भवति? ज्ञानम गुणस्य आभरणम भवति। क्षमा कस्य आभरणम भवति? क्षमा ज्ञानस्य आभरणम भवति। निर्देश के अनुसार उत्तर दें। आभूषण के अर्थ में श्लोक में क्या शब्द प्रयोग किया गया है? आभरणम। अविवेकस्य विलोम विवेक यानी ज्ञानम। ज्ञानस्य विवेकस्य अविवेक की जगह ज्ञान दे रखा है, इसका विलोम हो गया। ज्ञान अविवेकस्य षष्ठी विभक्ति एक वचन है, ज्ञानस्य षष्ठी एक वचन है। तो अब ये दूसरा श्लोक देखें। हस्तस्य भूषणम दानम सत्यम कंठस्य भूषणम श्रोत्रस्य भूषणम शास्त्रम व्यर्थम स्वर्णस्य भूषणम। सिर्फ यहाँ पर हिंदी समझा रहा हूँ, दोबारा फिर लेंगे इसको। हाथ की शोभा दान करने से है। भूषण माने गहना, यानी हाथ का भूषण दान है। गले सत्यम कंठस्य कंठ गले का सत्यम सच बोलना सत्य गले का भूषण है, यानी कंठ की शोभा सत्य बोलने में है। कंठस्य गले का सत्यम सत्य भूषणम मैंने भूषण है, गले का आभूषण सत्य है। श्रोत्रस्य भूषणम शास्त्रम, श्रोत्र मैंने होता है कान, कान का भूषण शास्त्र है। व्यर्थम स्वर्णस्य भूषणम, सोने का भूषण व्यर्थ का भूषण है। अर्थात दान करने में हाथों की शोभा है, सच बोलने में गले की शोभा है, शास्त्र ज्ञान सुनने में कानों की शोभा है, और सोने का भूषण तो पहनो या ना पहनो वो तो व्यर्थ का भूषण है। यहाँ पर आप इसका भाव देखें, दानम हस्तस्य भूषणम भवति, दान हाथ का आभूषण होता है। सत्यम कंठस्य भूषणम अस्ति, सत्य गले का आभूषण है। ज्ञानम श्रवणस्य भूषणम कर्णयोः भूषणम भवति, ज्ञान दोनों कानों का आभूषण है। स्वर्ण से भूषणम तो व्यर्थ व्यर्थम एव अस्ति, सोने का भूषण तो पहनो या ना पहनो वो व्यर्थ का भूषण है। तो ये इसकी दोनों श्लोकों की हिंदी और पहले श्लोक के प्रश्नोत्तर आप हल करें, अपनी पुस्तक में लिखेंगे और बाकी नेक्स्ट वीडियो में रहेगा। धन्यवाद।